भाजपा के वरिष्ट नेता और पूर्व केंद्रिय मंत्री यश्वंत सिन्हा ने कहा कि वो पार्टी नहीं छोड़ेंगे लेकिन पार्टी चाहे तो उन्हें निकाल सकती है पार्टी के विरोध में लगातार बयान बाजी करने के संबंध में पूछे गए एक सवाल के जवाब में सिन्हा ने संबाददाताओं को बताया मेरा आंदोलन किसी व्यक्ति और पार्टी के खिलाफ नहीं है मेरा विरोध नीतियों के खिलाफ है मैं पार्टी का सदस्य हूँ मैं पार्टी नहीं छोड़ूँगा पार्टी चाहे तो मुझे हटा सकती है अपने द्वारा बनाये गए राष्ट्रिय मंच के संबंध में उन्होंने बताया कि ये एक गैर राजनीतिक संगठन है इसमें विभिन पार्टी के सदस्य सहित पूर्व मंत्री और सांसत शामिल है सिन्हा ने कहा ये एक आंदोलन है जो देश के किसानों एवं वेरोजगारों के साथ है भाजपा सांसत शत्रूगन सिन्हा के अलावा भाजपा के अन्य वरिष्ट नेताओं के राष्ट्रिय मंच में शामिल होने के विशाय में उन्होंने कहा ये एक समवेधन शील मामला है जिसका वो समय आने पर खुलासा करेंगे सिन्हा ने अपनी ही पार्टी की केंद्र सरकार पर आरोब लगाया है कि वो देश की जाच एजेंसियों का दुरूपयोग कर रही है जिससे देश में भाई का माहौल बना हुआ है देश और विदेश की हर तरह की न्यूज को हिंदी में सबसे पहले देखने के लिए हमारे चैनल लोकमत न्यूज हिंदी को सब्सक्राइब करना ना भूले